हेलो बचावाटी एक बाद फिर से आपका सभी का वैलकम करता हूं मैं आपके अपनी चैनल अचीवर क्लासिस राहूल बाटी पर जैसा कि मैंने आप सभी से प्रामिस किया था कि अगर आपके से कोई भी अपडेट आती रहेगी तो मैं आपको अपडेट देता रहूंगा बस मैंने कल वी अपको वीडियो मों पहुताया था के हमारी जो सी बिसी सétais इग्जाम में पूसेदा नहीं है मैं गलंतबात को सपोड कर रहा हूं मेरा मेन मोटिव यह यह सपोड़ होने का क्योंकि इस महामारी की सिच्च्वेशन में बहुत से बच्चों को पास्तव सिथा नह करते हैं आप उनके बारे में सोचिए वो कैसे मैनेज कर पा रहा है उपने इस पढ़ाई को तो इसी सब लेडर आपके सामने नहीं अपडेट लेके आया हूं वो क्या अपडेट है आए जानते हैं सबसे पहले आज जेई मेंस का जो डेट है वे एनाउंस कर दिये हैं हमारे HRD सर्वाइबिनste editions ले यह जो जनुए में होता था जनवर्म वाला वह सिग्स जनवरी से अप्रोक्स है आपकाiffe प्लेशन करूंधी में की देट ही आपकी वह त्वेंटी टू से वन्ते शे त्वीण में होगा कि तौफैय से त एक तक त्व्वेंटी समूछ प्रवरी में अगर एक्जाम स्टार्ट होने थे तो वह होने दो इस बार पॉसिबल ही ने आप खुद ही लॉजिकल सोच सकते इस बात को कि जब फरवरी में आपका जेई में आपको देना है तो फरवरी में एक्जाम कैसे स्टार्ट हो सकते हैं तो इस बार कनफरम है कि आपकी जो डेट है वो एक्टेंट होगी जो इस फरवरी मार्च में एक्जाम होते थे वो आगे तो जरूर जाएगी अब वो मार्च में होगी अप्रेल मोगी कब होगी वो हमारे HRD मिनिस्टरी साथ बताएंगे जो की मैंना को पहली बताए था जो की इस बार 17 दिसंबर को लाइव आ रहे हैं सामको चार बजे तो इस बार जब जेई में की बोर्ट की बेट उन्होंने बता दिये तो अब उनके पास जो एजंडा बसता ह है वह हमारे बोर्ट की सुडेंट के लिए बनता है तो आपके जो एक्जाम है वह पोस्पोर्ण होना कंफर्म हुए एक तरह से ठीक है बचा और आप पोस्पोर्ण होते भी हैं ठीक है पोस्पोर्ण होने चाहिए जैसे कि मैं आप बताया बहुत सारे बच्चों के पास वह स्विधार नहीं है जो उनके पास होनी चाहिए जिससे वो उनलाइन पढ़ सके तो उसी को देखते हुए आप अपनी तेयरी अच्छे से रखें और हमारे साथ जुड़े रहें जैसे भी कोई अपडेट आती रहेगी मैं आपको देता रहूँगा थैंक्यू अब्रिवान